कि हेले विल्ट इंड दे सैट कॉना डोब चानल दोस्तों आज हम लोग mcq's यांनी 평y q's करेंगे यह जितने भी यहां पर cq रहेगा दोस्तों यह प्यू ऐ कि फिरवियर क्वेशीर क्वेश्टिंज am wizard कौन साथ है दोस्तों इसेघ्वर 2011 मैं बता देता हूं 2020 वाला जो जून 2020 याने नोभेंबुर में जो एक्जाम हुआ था उसका यहां पर questions है model से और December वाला ठीक है December 2019 वाला यहां पर questions यहां पर लिया गया है total कितना questions है 20 okay theories and model section से आप लोग copy में लिख लिए और दोस्तों बहुत सारा models और यहां पर कुछ important points यहां पर याड किये हैं तो आपने जो भी copy बनाया था वह copy निकाली है और यहां पर जो है याड की जिए नया नया जो चीज यहां पर डिसा सरेंगे आज वह आप याड कर लिएगा और यह जो सेसान रहने वाला है बहुत ही productive रहने वाला है ठीक है brain streaming आपका एक लेक्चर रहने वाला है यह बहुत important तो आप लोग जरूर एंट तक जरूर देखें और दोस्तों इसका PDF and mock test link आपको description link जो है description box में link दे दिये हैं वहां से आप लोग item कर सकते हैं PDF download कर सकते हैं तो कल आप लोग को मैंने गुरूप में भी जो है आपको वार्सब गुरूप और टेलिग्राम चैनल पर दे दिया था link mock test का तो I think आप लोग जो है item किये हैं और website जरूर विजिट किजिए दोस्तों यहां पर ही आपको सब कुछ मिलेगा तो दोस्तों सुरू करते हैं इस वीडियो को फार्स्ट कोस्टिन देखे एसरसन रिजन दिया गया है यहां पर एसरसन में पूचा गया है बहुंतुने मॉडल के ओपर बहुंतुने आर्ग्यूड देट दा सेक्ट्राल फील्स अर्दा मोस्ट इरेशनल रिद्यूसिंग दी टाइम स्पेंट बाइफार्मार्स इन ट्र की ने सर्कूलर फील्स के बारे में बताया तो जिके सेक्ट्राल फील्स के बारे में बताया नहीं सेक्ट्राल जो मॉडल है दोस्तों यह तो अर्बान जोराफी से है ठीक है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि यहां पर यह सेक्ट्राल टाम है तो इसके लिए दोस्तों य जो assertion वाला statement है यह रॉंग हो जाता है ठीक है assertion हो गया रॉंग क्योंकि इन्होंने सेक्टरल मॉडल्स की जो है फिल्स के बारे में बताई नहीं ठीक है यह तो incorrect हो गया तो और यहां पर रीजन देखते हैं सेक्टरल फिल्स और क्वामून बट दे आर यूजड इन व्यारिंग फार्मिंग सिस्टम साइन एन्वारिमेंट तो दोस्तों यह वाला जो statement है यह correct है लेकिन यह incorrect है कि यहां पर देखिए सेक्टरल फिल्स और नॉट कमोन यह पर दिखिए इन्होंने जो है यहां पर explanation दे रहे हैं कि सेक्टरल फिल्स जो है वो क्वामून चीज़ नहीं है हर जगा नहीं मिलता है क्यों बट दे आर यूजड इन ब्यारिंग फार्मिंग फार्मिंग के लिए डिफरेंट फार्मिंग सिस्टम के लिए यूज होता है डिफरेंट जो करेक्ट तो यहां पर दोस्तों देखिए यह जो बहुन तुरेंग का मॉडल है आट रोसा चबीस में आया था अग्रिकल्ट्राल लैंडिंग प्लानिंग अग्रिकल्ट्राल लैंड और लोकेशनल थियोरी भी बोला जाता है इन्होंने सिक्स कॉंसेंट्रिंग जोनल डिया था तो यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं डायग्राम में क्योंसा जोन था यहां पर भी लिखा है जोन वार में आपका मार्केट गार्डिनिंग है मिल्क प्रोड़ॉक्षन है जोन टू में फायर वूड और लंबर प्रोड़क्षन फूड्ट्र सबसक्राइब कि इसका में तो आप लोग डार्ट लगा सकते हैं तो अब दोस्तों चलते हैं के लिए भी यहां से जो आप लोगा जो इनेक्ष एक्जाम है जून 2021 वाला यहां से कोस्टिंग आ सकता है विवर क्राप क्राप कमिनेशन बहुत इंपॉर्टिंट मॉडल है दोस्तों मैं आपको यह भी दिखाऊंगा तो यह देखिए फार्ष रफल कोश्टिं में देखिए आपर चार इस्टेटमेंट दिया गया है चार इस्टेटमेंट से देखना होगा कौन सा करेक्ट है ठीक है करेक्ट देहां पर लिखे और समय में देखिए अन्सर लगा सकते हैं क्यों कि यहां पर देखिए चार Gibson दिया गया है चार और जी है यह वाला जो है हर और як ही है तो यह जो इस्टेटमेंट है यह करेक्ट होगा बुजाहिर सी बात है क्योंकि हर एक स्टेटमेंट में यह अपसन में ही है तो अधोर हम लोग देख लेते हैं क्या है यह प्रोपोश्ट यह मैटोड ऑफ अनलाइसीज सूपरियोड टूइस सीम्पल इनश्पेक्शन उन्होंने USA के जिआ मिडिल मिडिल वेस्ट युल से है उन्ट रिजन के ऊपर बेसेस कर गई है इन्होंने दिया था ठीक है तो इसमें क्या है क्रलाब को मेरेशन में एक क्लाप के साथarin टिए डिफरेंट डिफ्रेंट क्या करना होगा प्लॉट बनाके सब्सक्राइब आपको एक फिल्ड में चार टाइट का जो है फसल उगाना है ठीके तो उसमें क्या करना होगा उस फिल्ड को जो है चार हिसों में डिवाइड करके आपको क्या करना होगा फसल यहां पर हर्वेस्ट करना होगा तो यह जहां पर single crop कर रहा था था ठीक हूं लोग जो है four crop combination करके जो हे फसेट रोगाएंगे ति यह जो मॉर्डल है दोस्तों यह दिया था वही बारण है थीक है वही बार क्ऊचराब combination यह मेत्द हाई इसमें इन्हों नहीं दिया था ठीक है तो यह statement बिल्कुल सही है दोस्तों नेक्स जो इस्टेक्पेंट है वो देखते हैं यह आडिरे टाइम जैवेंसन टुदी नोशन डाट ब्रीटेंस बेस्ट अन वोर्स्ट अरिकल्चरल लैंड है नोट चेंज डियूरिंग लास्ट सेंचुरी दोस्तों यहां पर देखिए एक और टार्म मिला है तो लॉस्तों इन का जो त्योरी था वो आपको याद है तो आप लगा सकते हैं इसका असलर यह दोस्तों यह को ऊपर था उसी मीडिल वे that minimize the difference between the actual and theoretical enterprises combination दोस्तों यह जो enterprises है ना मैं यहाँ पर बोलना भूलके यह enterprises तो एक क्रॉप की बार में बता रहा है ठीक है वह बार जिन है यह enterprises माने है different crops ठीक है और दोस्तों इस theory में इन्होंने यही बताना की कोसिस क्या था की ठीक है बताया था कोसिस तो नहीं कि इन्होंने बताया था कि अक्चुल and theoretical जो यह जो difference है ठीक है crop combination का वही चीज इन्होंने इस theory में बताया था ठीक है तो यह बिलकूल जो है आपका correct statement है option number C he sought to find the number of enterprises number of crops okay that minimize the difference between the actual and theoretical crop combination okay बिलकुल सही statement है यह last बला देखते हैं he adopted a measure of yield defined as a potential production of on accurate of good average farmland under good management यह statement दोस्तों incorrect है option A and C is the correct answer तो यहाँ पर option देखते हैं A, B, C, D sorry A, 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पर A and C कहाँ पर है option 4 पर देखें यह and C यहाँ पर है तो इसका answer हो जाएगा option 4 is the correct answer okay दोस्तों यहाँ पर आप लोग यह जो theory देख पा रहे होंगे यह वेवर की है यह आप जरूर इसके निस्वाट ले लीजिए बहुत ही important आपको यहाँ पर दिये हैं सब यहाँ किये थे इस theory को इस crop combination study करने के लिए ठीक है 181 रिजन वान स्वरी 181 नहीं 1081 रिजन ओके इन्होंने during study इन्होंने find किया था कि यह जो रिजन है होस्टन अन्य मिनेशटा यह दोनों रिजन छोड़के बाकी इतने भी रिजन इन्होंने देखा था उसमें दोस्तों एक complex and confused picture आया था ठीक है यह जो इन्होंने किया था तो perfect study region नहीं मिला था ठीक है यह crop combination जो एपरसेंटेज है ठीक है percentage occupied by the different crops इन्होंने एक अच्छा जो precise study नहीं मिला था ठीक है इन दोनों को छोड़के Houston and Minnesota यह दोनों रिजन में इन्हों को अच्छे से जो है crop combination यह जो percentage है crop का सही से मिल गया था लेकिन यहाँ पर confusion थोड़ा confused पिक्चर आया था यानि थोड़ा सा misleading हुआ था यहाँ पर ठीक है तो इसके लिए इन्होंने एक फॉर्मुला फॉर्मुलेट किया था फॉर्मुला कौन सा है यह वाला फॉर्मुला है ठीक है फॉर्मुला आप लोग बाद में लिख लिजेगा तो यहाँ पर फॉर्मुला में थोड़ा मिश्टे हुआ है यह क्या होगा इस तरीके का होगा summation summation d square divided by n होगा ठीक है हम दोस्तों देखते ह है इनका theoretical कार्व में monoculture two crop combination three combination के बरमें इन्होंने total 10 crop combination के बरमें दिया था ठीक है total 10 crop combination तो monoculture में क्या होता है पूरा जो single जो आपका लैंड है ठीक है उस लैंड में ठीक है यह की crop cultivation होगा ठीक है 100% जो एरिया है उसमें क्या होगा एक cultivation होगा एक crop cultivation होगा और इसमें क्या है two crop combination मनें जो आपका plot है सब्ची एक plot है इसमें क्या होगा divide कर दिएगा आधा हिस्सों में इस तरीके से भी कर सकते हैं इस तरीके से कर सकते हैं यानि आपको 50 percentage एरियां में है two crops करना है ठीक ही यहाँ पर यह क्राफ होगा और यहाँ पर दुसरा उपर ठीक है टूप करना है ठीक है यहाँ पर देखे एतरी को अंट्रकेशन दिया था 33 percentage का दिन फ्राप फ्रक्राफ कम्शन में क्या है 25 percentage देन 5 में 20 percentage each of 5 crops then आपको 10 crop combination नहीं दिया था इसमें क्या होता है 10 percentage in each of 10 crops तो यह हो गया आपका theoretical curve और इन्होंने एक formula दिया था जिसे हम लोग आपको पहले ही बता दिया कि यह summation क्या है डी माने है difference between the actual crop percentage in the study region and the percentage in a theoretical distribution और यहन क्या है number of crops और दोस्तों अगर आपको यह देखना है तो यह भी देख लिजे यह disadvantage of the waivers method ठीक है तो next question में चलते हैं दोस्तो question number 3 तो फिर से हम लोग मिला है असर्शन बीजिन वाला questions और यहां पर मैकेंडर्स हार्ट लैंड की उपर पूचा गया है questions तो देखते हैं असर्शन क्या है the locational climatic factors put मैकेंडर्स हार्ट लैंड at a relative disadvantage as compared to certain other areas sorry other larger and well to do areas of the world तो दोस्तों यह जो statement है बिल्कूल correct है assertion correct है क्योंकि देखिए heartland जो यह जो heartland का जो location है दोस्तों वहां पर climatic condition बहुत extreme है ठीक है देखिए climatic factors जो है यहां पर relatively disadvantage है यह आज competitive other areas well to do areas ठीक है तो क्योंकि यहां पर यह जो heartland area है दोस्तों वह Central Asia और Siberia और Europe की वह portion में है Central Europe में चारों तरफ से Highlands से गिरा हुआ है ठीक है mountain से गिरा हुआ है तो यह जो location है heartland का वह बहुत ही disadvantage है और यह inaccessible part है ठीक है वाल्ड का एकुड़िंग टू मैकेंडर्स ओके इन्होंने यह बताया था कि यह जो यह पार्ट जो है heartland है यह inaccessible है कोई भी आधर जो है सबुद कीजिए कोई भी आधर country आके यहां पर कब्जा करना चाहते हैं तो वह नहीं कर सकता है क्योंकि चारों तरफ से घिरा हुआ है लेकिन दोस्तों मैकेंडर्स ने यह भूल गया कि यह जो चारों तरफ से घिरा हुआ है तो इसका भी कोई disadvantage हो सकता है जैसे कि क्लाइमेटिक फैक्टर्स मौंटेंस से घुरा हुआ ठीक है तो इन्होंने इस थियोरी में यह भूल गया था कि जो है अभी जो है टेकिनिकल एडवंस्मेंट हो रहा है टेकिनिकल एडवंस्मेंट सब्सक्राइब कि मिसाइल छोड़ रहे हैं फिर आप एरोपिलेन का आविस्कार हुआ ठीक है इस थियोरी में इन्होंने बोलना ही भूल गया इसका जिकरी नहीं किया है ठीक है इसके धुरू भी जो है लोग यहां पर कबजा कर सकते हैं यह यहां पर मैकिंडर्स ने भूली गया तो हम लो लोकेशन एंड रिजल्टेंट एक्स्ट्रिम क्लाइमेट ओविसली यह भी करेक्ट है क्योंकि यहां पर पर मनेट डिफिकल्टीज है क्योंकि चारो तरफ से घिरा हुआ है माउंटेन से और ऊपर की नौदन साइट में आपका आईस ही है ठीक है आईस से घिरा हुआ है तो बिल्कुल दोन ही करेक्ट है और करेक्ट एक्सपिलेनेशन भी है दोस्तों तो तो दोस्तों यहां पर थीरी की बारे में देख लिए मैंकिंडर ने 1904 में यह theory दिया था और land power के उपर basis था दोस्तों मैं आपको बता दूँ इस theory की वज़े से जो मैंने पार्ट नमर 6 का जो पार्ट नमर 6 है theories and models का section ठीके वो पार्ट नमर 6 मैंने private करकर रखे हैं क्योंकि यहाँ पर मैंने एक छोटा सा mistake लेकिन आपके लिए बहुत बड़ा हो मैं केडर्ण वाला जो मैं केडर का यह जो हैं डिवाइडीड है चिकर वाल का डिवाइडरेशन इन्होंने फ्री पार्ट में डिवेड किया था लेकिन मैंने चार हिस्वो में बता दिया था ही यहाँ पर different books में different लिखा गया लेकिन major जो तो डिवीजन हैं बोद थारड है ठीक है, थीरी हिस्टों में टिभाइड किया था, कौन सा कौन सा, हार्ट लैंड इनर क्रिसेंट और आफटर क्रिसेंट, तो मैंने यहाँ पर वार एक चीज बज़ा दिया था, वाल्ड आईलन, वाल्ड आईलन से किड में, दोस्तों सब्सक्राइब है, Heartland Theory का, ठीक है, तो यहाँ पर इस थेयोरी जो है, Basis, quina, what is this, Continental, that is Land Power की उपर Basis हुआ था, ठीक है, Basis है, बेस्ट है, स्टोरी, और Heartland की बारे में भी देखि लीजे, यह रहाँ का Heartland का डाइग्राम, Heartland में क्या है दूस्तों चारों तरफ से घिला हुआ है यहां पर माउंटेन से वार उपर से जो शाइबरीन रिएन है परमान फ्रोस्ट रिएन है ठीक है तो यहां पर देखिए एट इस असरांडेट इस आउनेट बाय मौन्टेन वान्तेंस ओंधी त्री साइड that is दोस्तो इसमें यहां पर है है यहां पर है और दोस्तों नौधन सइड में देखिए आइसमें आफ्टिक रिजन का टिकेट और दोस्तो इसमें यह भी देख लिए का कि Central Park है Siberia है Central Park of Asia के अदर कौन सा कौन सा है कजागिस्तान उजबेकिस्तान तजागिस्तान करगिस्तान तुर्कपनिस्तान यह सब जो है Countries यहाँ पर Heartland पर included था ओके और यह mean accessible part था और low population यहाँ पर था और difficult accessibility Heartland का था ठीक है तो बाकी हम लोग और भी अच्छे से देखेंगे next जो six number part आएगा उसमें हम लोग अच्छे से Heartland theory को देखेंगे ठीक है तो part number sorry question number four देखते हैं अब question number four दोस्तों यहाँ पर optimal location देखना होगा maximum profit के लिए तो यहाँ पर question देखते हैं which one of the following codes correctly so the optimal location of profitability in different a special cost revenue situation in different in a diagram below तो इस diagram में देखें चार इस पेशल पॉइंट दिया गया है ABCD तो इस region में इस पॉइंट में हम लोग को देखना होगा कौन सी इस पॉइंट है region है जिसमें जो है maximum profit generate कर सकते हैं ठीक है तो situation चार दिया गया है ABCD तो हम लोग देखते हैं तो पिछला जितने भी PIQ है ठीक है previous questions 2012 से अगर देखेंगे तो आपको इस तरीके का model graph नहीं मिलता था ठीक है उसमें क्या होता है diagram में लिखा रहता था कि यह जो है आपका cost line है और यह वाला जो है आपका revenue line है ठीक है लेकिन यहाँ पर नहीं लिखा गया है बस यहाँ पर लिख दिया है कि cost revenue ठीक है तो आपको यह पिछले questions की आधार में ही आपको यह करना होगा ठीक है तो यह है आपका यह पर लाइन नंड्रा कर देता हूं एक यह जो आपको लाइन है एक यह वला तो दोस्तों यह वला है आपका cost वहा ठीक है cost line है ठीक है और यह जopes ग्रीन वहाला यह जो जायगा revenue वला ठीक है तो मैं वह भी दिखाओंगा पिछले तो यहां पर आप जितने भी इंवेस्ट कर रहे हैं कोई भी इंडस्ट्री के लिए तो जितना प्वाइसा आप इंवेस्ट कर रहे हैं उतना ही आपको और आउटकाम यानी प्रॉफिट मील रहे है रिजने फोर रहा है तो इसमें कोई भी लाभ भी नहीं है या लोकसान भी नहीं है तो यहां पर सबुस्कित के आपने यह सेक्शन में यह वाला हुए पर लकांड़ में यह रूपर लगाया तो उसका जो आउटकाम यह कि आया ठ रिविन्यों नहीं हो रहा है ज्यादा अई यहां पर यह तो आपका क्ष्ट लाइन है नीचे वाला तो नीचे में यह जो लाइन है दोस्तों यहां पर सुझवेश आपने 40 रूपी लगाया या 50 रूपी लगाया कोई भी इंडस्ट्री के लिए लेकिन यहां पर देखिए सबसे ज़्यादा profit हो रहा है ठीक है तो सबसे 50 रुपी लगा तो आपने double income हो रहा है यहां पर यह जो लाइन है यहां पर सबसे उचा यहां पर ही है ठीक है तो आपको लाइने देखके ही answer लगाना होगा देखिए यहां पर आपका maximum profit हो रहा है 100 का double profit हो रहा है देखिए यहां पर सबसे 50 रुपी लगाया लेकिन आपका यह जो लाइन है सबसे उचा है ठीक है यह रहा है आपका cost cost आपने यहां तक लगाया revenue यहां तक आ गया ऊपर तक यहां पर यहां पर इसका answer हो जागा B ठीक है maximum profit इसी region में होगा कि यह रहा हैucka cost cost आपने यहां तक लगाया revenue यहां तक आ उपर तक यानि2mT इंकाम यहां पर हो रहा है तो बेस्ट जो आप्टीमल लोकेशन फॉर प्राफिटी प्राफिटिबिलिटी है वह बी वाला लोकेशन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्स नमर्ट तो पीछले जितने भी कोश्चिंस आया था उसमें इस तरीके से दिया जाता था यह जो लाइन है आपका यह लाइने वाला य श चो लाइन है यह आपका कोस्ट वाला है यह रिविन्यू बाहिर तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर हो जांगा डी क्यूंकि यहां पर देखिए maximum फ्राफिट यहां पर हो रहा है ठीक है कम पैसा जो है in the VLS कर प्र करके कोस्ट आपका कम हो रहा है लेकिन यहां पर देख कि आपको यह समझ में आया होगा अगर नहीं आया तो प्लीज कवंड बॉक्स में लिखके बताएं नेस्ट कोर्शिन देखते हैं तो यह कोर्शिन भी हम लोग तो देखते हैं यहाँ पर दो लिस्ट दिया गया है मैटरियल इंडेक्स आइसोड़ डेक्स देखते हैं फटाफट तो हम लोग अल्रेड़ी इसको डिसकास कर चुके हैं तो इसमें ज्यादा टाइम इनिवेस्ट नहीं करेंगे फटाफट करेंगे मैटरियल इंडेस क्या है वेट अब दी लोकलाइज मैटरियल एंड वेट अब दी प्रोड़ाक्ट ऑफसन नमबर थी हो जाया करेक्ट इसका ठीक है आइसोड़पन क्या है लाइन ओप एक्वल ट्रांसपोर्ट कोस्ट पर टोन और लेबर कोफिशन क्या है रेशियो ओफ लेबर कोस्ट पर यहां पर है तो यहां पर अगर आप देखना चाहते हैं अलफ्रेड वेबर का थियोरी देखें 1909 में दिया था बुक भी देख लिएगा वरिजिनल बुक को नाम है वेर देन स्टांडर्ड डेर इंडस्ट्रे और लिस्ट कॉस्ट लोकेशन थियोरी से नाम से जाना दाता ह है अलफ्रेड वेबर का थियोरी और आइसो जबन के बार में अभी देखा मैट्रियल इंडेग्स भी है ठीक है और एक चीज है दोस्तों लोकेशनल ट्राइंगल लोकेशनल ट्राइंगल माने क्या है इंडस्ट्री कहां पर लोकेट होगा उसके लिए इन्होंने material है pure material मतलब जिसका वोइट लूज नहीं होता है ठीक है अगर pure material है तो आपका market oriented होगा ठीक है यह जो इंडस्टीज यह market oriented है ठीक है अगर आपका impure है जहां पर white loss होता है तो वहां पर क्या होगा raw material की पास जो है इंडस्टी होगा और दोस्तों अगर यूबी कुल्टा से raw material यानि हर जगा मिलता है तो किसी भी अरियाज में लगा सकते हैं तो ज्यादा तर आपका market अरियाज में ही इंडस्ट्री लोकेट होता है है तो आपको यह समझ में आया होगा यह वाला थियोरी तो दोस्तों अभी तक जो जितने भी कोस्टिंस देखा टोटल फाइब कोस्टिंस तो दोस्तों यह कोस्टिंस जून 2020 वाला था ठीक है 2020 वाला नेर्ट जो कोसिं देखेंगे यह यहां से आपको आपका टूइन्टी तक जो है हम लोग देखेंगे डिसमबर 2019 जो पूछा गया था वह वाला कुस्टिंग्स यह डिसमबर वाला है ठीक है पार्ट नवर सॉरी कुछ निमर सीक्स को यह दोस्तों मैं बहुत बार डिसकस कर चुका हूँ अपने वीडियो में अगर आपने नहीं देखें वीडियो फ्रिवियंस तो आप लोग देख लिए कितना बार डिसकस कर चुका हूँ तो यहां पर देखें क्या पूचा गया है तो यहां पर देखें क्या पूचा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा सेंट्रल प्लेस मॉडल स्वाप को चलाने के लिए वह मिनिममम पूपूलेशन वह है वह चीज है में आपका स्वापिंग सेन्टर है तो उस में अक्रापर है कि साहल.. उस में आपका स्वापिंग से लेके और हाइक.. ठीक है सार्विचेस के लिए तो यह हो जायेगा रेंज ठीक है कितना दूर से आ रहा है ठीक है तो यह इंडेस्ट्री सेंट्रल पैलेस पैलेस्ट थेवरी वाल्टा क्रिस्टोलर ने 1933 में दिया था इनका भूख देखी है सेंट्रा पैलेसेस इन साउधान जर्मानी और इस थ था थे शोल्ड और रेंज आप गूर्स मैंने अलरी इसके उपर डिसकास कर चुके हैं और इनका तीन प्रिंसिपल और था मार्केटिंग और ट्रांस्पोर्टेशन अन्मिस्ट्रीटूब तो यह इसका देखिए ठीप फोर से वेंटिरी कॉन सा है मार्केटिंग वाला है ट तो फॉलोईंग मेथोर्स आप डिलेनियाटिंग क्रॉप कमिनेशन रिजन इन वारा टो दियार अप्यारेंस कब कौन सी यह में ठीके सीक्वेंसली आया था ठीके यह वाइज हम लोगों को एरंज करना होगा तो फास्ट दिखते हैं एक मिनिट तो फास्ट जो थेयोरी ते सेकेंड जो आया था वो है रफी ओला जी का रफियूला मॉडेल ठीक है रफियूला तो रफियूला की आया था दोस्तों 1956 में ऊके देन इसके बाद आया था जो दोई की दोई मैथोड दोए का जो है आया था 1959 पर 1959 दिन इसके बाद फोर्थ नमबर पर आएगा आपका कोपक कोपक का जो आया था दोस्तों 1964 में आथा 1964 तो आपका हो जाएगा वह वार रफिवल्ला दो याइन पर तो देखिए वह वह वार रफिवल्ला में सी बी यह डी सी बी एब यह डी वह से नमर थ्री पर है देखिए तो यहां पर आपको दिया भी गया है एक में तो यहां पर आप लोग यहां पर देख सकते हैं कौन सी थियोरी कब आया था तो इसके हिसाब से आप लोग कॉपी में लिख लिएगा इसको अल्रेडी हम लोग डिसकास कर चुके हैं अब देखते हैं question number 8 बेरी बेरी इ लोग के देखना होगा यह माने कहा है यह माने ट्रॉपीकल ठिक है ट्रॉपीकल और डबलू क्या है दोस्तो डबलू माने winter dry है winter dry मैं और समर समर में कहा होगा rainfall होगा वह इत है सामर वह होगा और और पो कि यहां पर आपस्थ्वाना क्लाइमेट तो यहां पर क्लाइमेटी क्लेसिफिकेट्टन देख लिएगा दोस्तो 19 में दिया था उनिस्सों में और इन्होंने तीन बार रिविजन रिवाज किया था अपना थियोरी फास्ट रिविजन किया था 1918 में सेकें 1931 थार्ड 1936 और इनका देखिए पांच अल्फबेट जो क्यापिट अल्फबेट था उसका टाम भी देख लिए यह में क्या है तो यह सब आप लोग देख लिए यहाँ पर आपके लिए एक और अच्छे से एक लिश्ट मैंने यहाँ पर याड किये हैं ठीके बेरी बेरी इंपोर्टेंट चार्ट यह स्क्रीन स्वाट ले सकते हैं या कॉपी में लिग भी सकते हैं अगर आपने यह आप कर लिया ठीके त तो आप एकजाम में आंसर लगा सकते हैं यह माने ट्रॉपिकल हुमिड क्लाइमेट यह एफ माने क्या है ट्रॉपिकल वेट यह माने ट्रॉपिकल मॉन्सून यह डबलू माने ट्रॉपिकल वेट एंड्राइड बी में कहता है ड्राइड क्लाइमेट बी डबलू एच वोके यह सब याद रखिएगा BSK Mid Latitude Cold Stepping Then C में क्यों सा आएगा One Temperate Mid Latitude Climate इसमें क्या है CFA Humid Subtropical CFB Marine West Coast Type CW माने China Type China Type में क्या होता है Dry Winter होता है Wet Summer होता है ओके और यहाँ पर क्या है CS में Ultra होता है यह Mediterranean Type में इसमें क्या होगा Dry Summer रहेगा और Winter में Winter Season में Rainfall होगा यह दोनों का करेक्रिक्रिक्रिक है दोस्तों याद रखिएगा Very Very Important CW and CS Very Very Important आप लोग Copy में लिख लिएगा D देखते हैं Cold Snow Forest Climates DF माने Humid Continental DW माने Sub Arctic Polar Last में E आए जाएगा ET आनि तुंद्रा रिजन और EF जो Polar Ice जो Permanent IC कंडिशन में रहता है ठीक है यह EF रिजन में आ जाएगा तो आप लोग Screen Short ले दे सकते हैं दोस्तों इसका तो Next Question देखते हैं दोस्तों Question No.9 Very Very Important Questions देखे इन 1687 1677 में Who was the scientist to give the first time rational explanation of tides and tide producing forces of the moon and the sun तो तो ताइड जो यह ताइडल के जो यह जो थीओरी है 1677 में कौन सा थीओरी है और किसने दिया था ठीक है तो यह का थीओरी जो है यह जो थीओरी है 1677 ताइड प्रोडीशिंग जो थीओरी था दोस्तों वो आईजक नियूटन का था ठीक है तो अभी दोस्त देख्ट लेते हैं दोस्तों origin of tides की थीओरी तो आईजक नीटन ने फार्ट थीओरी दिया था equilibrium theory 1687 ने देन इसके बाज डाइनामिकल थीओरी लाप्लास कार 1785 प्रोग्रीशिव वेब थीओरी विल्याम हेल ने दिया था 1833 कैनल थीओरी 1842 जीबी 85 नंबर पर देखिए इस्टेशनरी वेब थीओरी र बार-बार कोशिंज पुझा जाता है ठीक है को सब्सक्राइब तो इसके बारे में भी हम लोग डिसकस कर चुके हैं रिजिनल डेवलामेंट से आपका थीओरी पोर्शन में अगर आप नहीं देखे हैं तो जरूर देखे पार्ट नमबर आइधिंग 4 या 5 में हम लोग डिस इसका सकर चुके थे इसका ठीक है तो इसका दोस्तों एंसर हो जायागा यह ओर हीड्समैन ओके हिर्समैन ने यह इंसर दिया था 1950s में ओके डेलिवरेट डेलिवरेट अन्बैलेंस डेवलामेंट और इसको इस्त्राडेजी औफ अन्बैलेंस ग्रोथ भी बुलता है थे यहां पर एक आशर मिल गया लेकिन थे और भी डिफरेंट थे यह वह सब भी हम लोगों आप लोगो देखना होगा ताकि आप लोग अगर एक्जाम में पोस्टीन आता है तो आप आप अंसर लगा सकते हैं तो फांस्ट हैड्रोलिक वह स्लोप थे यह तो मिल गया हम लो ग्यविद आप लोग जरूर कॉपी में लिख लिजे है यह इसकी शाट भी ले सकते हैं ठीक है अब चलते हैं नेक्स गोस्टीन में कोस्टीन इमबर 12 दोस्तों यहां पर जितने भी कोस्टीन्स यहां पर डिसक्स करेंगा ना तो यह सब कोस्टीन्स आपको जून 2021 में में तो देखते हैं दोस्तों यह जो थियोरी है मैं कितना बहुत ही ज्यादा वैलुएबल थियोरी है यहां से बहुत बार हर साल पुझा जाता है तो दो में यहां पर ज्यादा डिसकाशन नहीं कराएंगे तो यह कंसेब हाटन जी ने दिया थान यूनिफर मेट ने जम सब्सक्राइब सब्सक्राइब याद रखियेगा प्रेजेंट इज कि दूदी पास्ट साइकलिक नेजर अब रही हिस्ट्री आर्थ हिस्ट्री नोव सब्सक्राइब साइक बढ़ा में रही एकनले थूर यह मोज़ा तो यह स्क्राइब वार्शिवेंट प्रिक्राइब स्चांच से और रखियोARA कि कि साब्सक्राइब मेर फिरिप्रेज्जल शाइकल थी पास्थ एंट मैं नानाटे लिविवां इंग विदो जेन में पूच दोस्तों में आपको फिछले कोस्टिंस में भी बताया था अगर साइकल टार्म है ठीक है साइकल तो आपको अन्डविली आंसर लगा देना चाहिए डेविस को ठीक है डेविस का साइकल ओप इरियोजी नहीं है टू साइकल थियोरी यहां पर है क्यावन फॉर्मेशन से तो ज सबस्तों में चलते हैं कोश्टिंड यहां पर देख रहा है दोस्तों यह हैं मैलट ने यह सब क्यावान फॉर्मेशन धियोरीच है बहुत ज्यादा मिलियान डॉलर आपका यह स्लाइड है ठीक है जितने भी स्लाइड यहाँ पर देख रहे ना बहुत ही इंपॉर्टेन है दोस्तों कोश्ची नमर फिफ्टीन बेरी बेरी इंपॉर्टेन कोश्च जो की पूचा गया है विलियम रेली जी का जो मॉडल है लॉप रिटल ग्राविटेशन 1931 में दिया था उस मॉडल से कोश्चिन पूचा गया है तो यह बैसिकली कल्कूलेशन है तो इन्होंने जो डेवलोप केया था फॉर्मूला अगर फॉर्मूला में यह बैलू पूट त्, यहां पर, लेकिन, क्वोच्टिन में बताया नहीं कहा है कौँं सा सिटивает का पॉपलेशन है और इसको हम लोग सीचिटी aik लेते हैं और सीटी ईयगर随सलें की कहा इन्होंने आवालों ने तो इसलिए요. क्या करना होगा 6000 का जो यह पोपुलेशन यह इसको हम लोगों सीटी यह लेना होगा ठीक है और इसको सीटी बी लेना होगा इसके बात दोस्तों इसका आंसर आजागा सिक्स की में इसा आएगा आपको मैं दिखाता हूं यहां पर देखिए तो ब्रेकिंग पॉइंट का जो फ पॉपलेशन ओप सीटी एप लगे और दी अभी मतलब क्या है डिस्टेंट बीटुइन दी सीटी एए और सीटी बी तो यहां पर देखिए डिस्टांस कितना दिया था कोशन में 18 किलोमेटर ओके 18 किलोमेटर उपर बेट गया वान प्लास देखिए सीटी यहां पर होगा हम लोग यह 24,000 वाला तो इसलिए उपर बैठना होगा 6,000 आपो सीटी पोपलेशन यह नीचे बैठना होगा देन इसका जो कैल्कुलेट करके जो आएगा वो आए जाएगा यह 3030 कैंसल हो गया 6 से डिवैट किजिए यह 4 आगा 424 ठीक है तो यह होगे 4 तो रूट तो इसका 6 आ गया तो 6 किलोमेटर जो है इसका अंसर आएगा ठीक है अगर हम लोग यहाँ पर 6,000 उपर बिठाते हैं 24 को नीचे तो इसका अंसर आजाएगा 12 तो यहाँ पर देखे दोस्तो रीटेल लॉफ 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 रीटेल ग्राफिटीशन दिये हैं विल्यम रेली जी ने डिवलोग के हैं 1931 में थियोरी देख लेते हैं हम लोग और इनका अकूरिंग टू रेलीज तो यह रेलीज लॉफ इन्होंने क्या बता है कि कास्टोमर जो है विलिंग होता है ठीक है अपने आप से जो है ट्राविल करता है लॉंग डिस्टेंस टू लार्जर रीटेल सेंटर्स गिवें दा हायर एट्रक्शन दे प्रेजेंट टू कास्टोमर्स दोस्तों यह जो सेंटेंस है हमने इसको इसमें भी बताया था क्रिशोला का जो रेंज वाला मेहना कंसेप्ट है यह थ्रेस्टोल एंड रेंज तो रेंज के अंधर भी यह आ जाता है ठीक है और इसके बाद इन्होंने फार्मुला डेवलोप किया था ताकि इनको पता चले कि ब्रेकिंग पॉइंट कौन सा कितने किलोमेटर में है बिट्विन दा टू सी इस बहुत है यह रेंग साइज रूल से पूछा गया है जो कि दिये हैं 1949 में दिया था कौन जेकी जीफ ने दिया था जेकी जीफ ओके तो उसके बारे में हम लोग देखेंगे फार्श आफ अवाल देख लेते हैं इनका एक फॉर्मुला था फॉर्मुला क्या पी वान सब्सक्राइब करना होगा 10,000,000 को यहां पर 10,000,000 दिया गया है तो हम लोग फटा फट देखते हैं क्या है कोस्टिन में इफ इन एनी रिजन दा लार्जे सिटी हाज 10,000,000 पोपोलेशन वाट विल भी दा पोपोलेशन साइज फॉर्ट लार्जे सिटी एकोडिंग टू र सब्सक्राइब का दोस्तों धाई लाक ठीक है वान टू लाक आपका 50,000 और सब्सक्राइब करेंग तो इसके बाद देखते हैं दोस्तों रैंक साइज रूल जेके जीव ने दिया था 1949 में इन्होंने यह जो देखिये एक्सप्रेस एक था इन्होंने यह फॉर्मूला दिया था कि किसी भी सिटीज का किसी भी रैंक वाला सिटीज का यहां पर फूर्थ पूचा गया है फीफ्ट शीक्स तेवें डेट कि इतने भी रैंक हो जाए जाए कि कैसे आप पॉपलेश से सब्सक्राइब डिवर्शिफिकेशन और फॉर्श ऑफ उनिफिकेशन तो यह क्या है देखिया आप देखते हैं जीफ जीफ पॉचुलेटेट डैड़ दा साइज अन नमबर उफ सेडलमेंट इन एनी से नेशन और गौवर्ण बाइट टू सेट्स ऑफ पॉर्श देट सब्सक्राइब डिवर्शिफिकेशन फोर्श ऑफ उनिफिकेशन ओके तो यह हो गया रांग साइज रूल बाई जैकीजीफ तो अब देखते हैं कोशन नमबर सेवन्टीन इस इस आलसो बहरी बहरी इंपॉर्टन कोश्चिन यह कोश्चिन पूचा गया है आपका लॉस का इकburseμεक यूंक के लोगेशन थे तेवरी से थे द मारकेट भी बॉलाता है तो यह हां पर एकसर श्ंट मिजन दु़्यांध दिया गया है तो हम लोग देखते हैं कॉण से ह्टू है कौन सा इनिकरेक्ट है सब्कुछ हम लोग देखेंगे ठीक है तो यहां पर first जो assertion है वो है loss believed that the price increase is the result of transport cost and by rotating the demand curve the production point P the shape of the market area is in circular तो यह जो statement है दोस्तों एक करेक्ट है ठीक है क्योंकि इन्होंने loss का जो a model है इन्होंने बताया था कि जैसे ही distance increase होगा ठीक है distance जैसे increase होगा ठीक है उस तरीके से जो है demand कम हो जाएगा distance increases demand increases transportation court increases demand also decreases ठीक है तो यह याद रखिएगा और इन्होंने यह भी बताया था कि जो production point P point है मैं diagram दिखाता हूँ P point से तो वहाँ पर दोस्तों market area जो है circular form में होता है तो यहाँ पर देखिए diagram तो दोस्तों यह रहा आपका market की center point है यह हो गया आपको पूरा circular form और यह demand कोन है दोस्तों यह यह वाला जो है यह जो कोन है यह demand कोन है ठीक है तो यह जो state में है दोस्तों correct है यह सरसन हो गया region देखते हैं lost treated each function having a separate range threshold and hexagonal hinterland तो बिल्कूल यह भी correct है दोस्तों इन्होंने different separate range दिया था किसी भी जो हर एक फांसन का threshold और hexagonal hinterland different different था ठीक है separate था तो दोस्तों इसका answer हो जाएगा option number two तो दोनों दोनों सोरी दोस्तों दोस्तों यहाँ पर दोनों statement correct है लेकिन correct explanation नहीं है क्योंकि यहाँ पर अलग चीज़े बता रहा है यहाँ पर अलग चीज़ discuss हो रहा है क्योंकि यहाँ पर market area की बारे में बोला गया है यहाँ पर देखिए circular form में दिमांड की बारे में बोला गया है लेकिन यहाँ पर क्या गया है यहाँ पर के वैलूस की जो फांसन से different range है threshold है और hexagonal hinterland है तो यह different है और यह different instrument है तो इसका answer हो जाएग option number two ओके बोतर करेट बट not correct explanation तो यहाँ पर दोस्तों आगर आपने नहीं देखे हैं लेक्चर श्रीज जो थियोरी वाला हम लोग किये थे तो यह आप लोग देख सकते हैं अगाश्लास 1954 में दिया था और इसका जो में ओरिजिनल जो फार थियोरी था वो फर्मुलेट हुआ था 1940 पे लेकिन इंग्लिस में ट्रांसलेट हुआ 1954 में और इसको इस थियोरी के दोस्तों प्रॉपिट मैक्सिमाजेशन थियोरी बोला जाता है डिमांड के उपर ज्यादा फोकस किया था इन्होंने पूरा जो है एंटर जर्मानी की उपर जो ही इस्टडी किया है अर्बन प्लेसेस आप एंटर जर्मानी ओके लेकिन जो क्रिस्चलर का मॉडल है वो सवदान जर्मानी की उपर ही बेसिस था ठीके और इन्होंने डेर सो जो है कमोडिटीज और सर्विसेस को जो है इस्टडी किया था ठीक है और इसका आजमसन देख लिएगा आजमसन सब में सब थियोरी में यही होता है बेसिकली कि आईसो ट्रॉफिक सर्पेस रहेगा कोनुस्टें सप्लाई और गूर्स और सर्विस रहेगा तो आप लोग एक बार देख लिए और इस तेहरी के साइलंट फिचर्स जो है यह साइलंट फिचर्स आप लोग जरूर्व एक बार देख लिए तो हमने फेले ही बतायते हाँ कि डिमांड डिक रिजेस होगा जैसे इनकृइज क्रीज प्राइस इनकृइज हो जाएगा इफ इस प्राइस the demand would decrease अगर ट्रांसपोर्ट कोस्ट के लिए आपका डिमांड जो है इंक्रीज हो रहा है तो डिमांड जो है आपका डिक्रीज हो जाएगा तो यहां पर देखे डिमांड डिक्रीज विट डिस्टांस फ्राम दा प्रोडक्सण सेंटर और रॉटेटिंग डिमांड कार्ब टैरॉंड दा प्रोड़क्शन पी यह रहाँ पर पी दसे पदी मार्केट एरिया इस तीन टू भी सर्कूलर आपका क्या होगा मार्केट एरिय प्रएक्टिव है क्योंकि इन्होंने से परेट रेंज दिया था थ्रेस्फोल्ड दिया था और एक्षागुलल हिंटल लेंड दिया था और दोस्तों लास्ट जो आपका इनपोर्टेंट फीचर्श तेज तेवरी का वो है लॉस का के वहलू इन्होंने देड़ सो के वहलू द तो यहां पर देख सकते हैं कि एक इतना है। तो next question question 18 यहां पर Chris Solaar model से पूछा गया है के सेवन का भ्यालू कॉन सा है ठीक है। तो K7 माने administrative principle यहां पर ज्याधा discussion नहीं करते हैं लंबा हो गया वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो गया है। तो यहां पर देश सकते हैं क्रिशोला सेंटर प्लेस तेवरी सेंटर प्लेस तेवरी 1933 में दिया था सौधान जर्मानी के उपर बेसिस था ठीके और दो एकोनोमी के उपर बेसिस था कौनसा थे रेस होल्ड एंड रेंज अब गोड इसको अल्रेड हम लोग डिसकास कर चुके हैं और यह भी डिसकास किये हैं कि कौनसा प्रिसिपल कौनसा है ठीक है आप लोग जरूर देख लिए प्रिविएस वीडियो जो को सिन नमार 19 देखते है जेके जीव डिस रेंक साइज रूल उन माक्ट जेफर्सन प्रामेट सिटी त्री आप चलते दोस्तों नेक्ट कोशिन में तो यहाँ पर rank size rule भी देख लिजे, rank size rule किसने दिया था और concentric zone model 1924 में बारगेस ने दिया था, ठीके, कौन सी city को पवेशिस था, Chicago City, America, आज जोन दिया था, circular form में, central business district, that is CBD, zone of transition, zone of independent workman's home, zone of better residence and commuter zones, last question of this class, very very important, यह जो model है दोस्तो, बरगेस और उलमेन का, बहुती, सोरी, बरगेस नहीं, हैरीस और उलमेन का, बहुत important आपका theory है, यहां से basically questions बहुत बर भूचा गया है, एक जाम में, तो देखिए, यहां पर क्या पूचा गया है, number 3 and 6, जो है, nuclear model, nuclear centers, जो है, हम लोग को सेंटर है, ठीक है, है, हैरीस और उलमेन की, जो model है, यह जो model है, आपका multiple nuclear model, तो हम लोग को देखना होगा, 3 and 6, तो 3 में कौन सा है, low class residential, low class residential, and 6 में आ जाएगा, दोस्तों, heavy manufacturing, heavy manufacturing, तो इसका answer हो जाएगा, option number 2, that is, low class residential and heavy manufacturing, तो यहां पर देखिए, उलमेन, हैरीस और उलमेन, मुल्टिपल ने एक लिया, मॉडल दिया था, 1954, 45 में, उनी सो पैतालिशन में दिया था, और कॉंसी सिटी के उपर बेसिस था, चिगागो सिटी, 9 दिस्ट्रिक्ट, यहां पर यहां पर होगा, तो यह होगा, तो यह होगा, तो आपको याद रखना होगा, दोस्तो, ठीके, यहां से ही एक जाम कोस्टीन में, एक जाम में कोस्टीन फूचा जाता है, सबोची जी यहाँ पर देखिए ना लास्ट बला कोस्टीन देख लिए आपने तो यहाँ से थी एंड शीक्स पूचा गया है क्या पता आपका जो नेक्स्ट एकजाम आएगा तो वहाँ पर फाइब याइट या नाइन पूच ले ठीक है तो नाइन में क्या है ए स्वाइब म मॉर्डिल बेरी इंपोर्टेंट मॉर्डिल में आपको मैं कितना बताऊं में मेरे पास जो है सब्द नहीं है कितना अच्छा मॉर्डिल है यह सब जितना भी मॉर्डिल हमने यहां पर देखे हैं questions और मॉल्डिल देखे हैं अगर आपने पलडिया ना तो आप लोग के पू कर रहें तो ओविएसली ज्यारेफ भी हो जाएगा ज्यारेफ आपके हाथ में हैं अगर आपने अच्छे से मॉडल थियोरीज की सेक्षान पड़ लिया और बाकी जितने भी पॉर्संस मैंने यूटूब में दिये हैं और इसके साथ हम लोग जो है प्योड भी करेंगे आपका ज्यारेफ हो जाएगा ठीके आप लोग जरूर जो है वीडियो का लाइक कर दीजे अगर पसंद आया तो तो इस लेक्षर में टोटल 20 questions हम लोग देखा और next lecture में भी देखेंगे देखते हैं कोसिस करेंगे maximum questions लाने का लेकिन वीडियो जो है लंबा हो रहा है इसलिए लिए कोसिस करेंगे ज्याद से ज्यादा questions अभी डिस्कास करने के लिए तो दोस्तों अगर आपने अभी तक टेलिग्राम चैनल और सब गुर्ब जॉइन नहीं के तो प्लीस जॉइन कर लिजागा और इसका मॉडल स्वरी मॉक टेस्ट और पीडिये आपको एपिसेटर में मिल जाएगा लिंक आपको डेस्क्रिप्शन बॉक्स में है ठीक है आप लोग जरूर डेस्क्रिप्शन बॉक् इस वीडियो थैंक्स अलॉट